गुरुवार की सुबह राष्ट्र संत तुकड़ोजी महाराज यूनिवर्सिटी के विद्यार्थियों के लिए काफी परेशानजनक रही। nagpur यूनिवर्सिटी अंतर्गत बहुत विद्यार्थियों के ऑनलाइन पेपर गुरुवार को लिए जाने वाले थे, लेकिन परीक्षा शुरू होने के 1 से 5 मिनट के भीतर ही आरटीएमएनयू साइट क्रैश हो गई, जिससे छात्रों को परेशानियों का सामना करना पड़ा। परीक्षा के दौरान सुबह 8 बजे से परीक्षा देने का छात्र इंतजार कर रहे थे, फिर भी समस्या हल नहीं हुई, जिसके बाद आखिर में परीक्षा रद्द कर दी गई। corona के बढ़ते संक्रमण के चलते ऑनलाइन परीक्षा लेने का निर्देश राज्य सरकार ने दिया था, जिसके चलते nagpur यूनिवर्सिटी ने ऐप के बजाय वेब बेस्ड परीक्षा लेने का फैसला लिया था, जिसका पहला पेपर गुरुवार को लिया तो गया, लेकिन इसे छात्र नहीं दे पाए। दरअसल हुआ ये कि गुरुवार को परीक्षा शुरू होने के 1 से 5 मिनट के भीतर ही आरटीएमएनयू की साइट क्रैश हो गई। इसके बाद भी छात्रों ने फिर से साइट लॉगिन करने का प्रयास किया, लेकिन उनके प्रयास विफल रहे। 3 घंटे के पेपर में वो एक भी प्रश्न का उत्तर नहीं दे पाए। इस दौरान छात्रों ने आरटीएमएनयू द्वारा दी गई वेबसाइट पर भी संपर्क करने की कोशिश की, लेकिन उनके द्वारा भी संतोषजनक उत्तर नहीं दिया गया। सुबह 8 बजे शुरू होने वाली exam के लिए छात्रों को शाम तक प्रतीक्षा करनी पड़ी। हालांकि इन सारी चीजों के बाद आरटीएमएनयू ने एक पत्र जारी किया, जिसमें लिखा गया कि तकनीकी कारणों की वजह से परीक्षा रद्द कर दी गई है और आगे की जानकारी आरटीएमएनयू द्वारा दी जाएगी। इस बारे में आरटीएमएनयू के ही एक छात्र ने अधिक जानकारी साझा की।
गुरुवार को आरटीएमएनयू द्वारा जो शीतकालीन पेपर थे जो बच्चों के बचे हुए थे वो लिए जा रहे थे ऑनलाइन के माध्यम से, एक वेबसाइट के द्वारा पेपर लिए जाने वाले थे। लेकिन सुबह जैसे ही 8 बजे बच्चों का पेपर स्टार्ट हुआ, उसके बाद वो पेपर लॉगिन ही नहीं हुआ। 1 से 5 मिनट के बाद ही आरटीएमएनयू की वेबसाइट क्रैश हो गई। इसके बाद छात्रों को अनेक परेशानियों का सामना करना पड़ा, लॉगिन भी प्रॉपर नहीं हो पाया, जिससे छात्रों में बहुत संभ्रम का वातावरण निर्माण हुआ। इस बारे में जब छात्रों ने हेल्पलाइन नंबर पर कॉल किया तब उन्हें जैसे उनको आंसर मिलने चाहिए थे वो वैसे नहीं दिए गए। इसके बाद शाम को आरटीएमएनयू द्वारा एक पत्र जारी किया गया जिसमें बताया गया कि पेपर जो है वो रद्द हो चुके हैं और आगे की जानकारी उनको दी जाएगी। इस बारे में एक छात्र अयान, इनसे हम जानना चाहते हैं कि क्या क्या उनके साथ हुआ।
सुबह जैसे हम लोग को गाइडलाइंस जारी हुई थी कि 8 बजे से 11 बजे के बीच में कोई एक घंटे में आपका पेपर आप कंडक्ट कर सकते हैं और उसमें हम लोग ने जैसे शुरुआत 8 बजे हम लोग ने ट्राई किया तो या वैसी साइट क्रैश हो गई और ना कि हम लोग उसको ना लॉगिन करने जा रहे थे तो बार बार वो वहाँ पर सर्वर पूरा डाउन हो गया था, तो उस वजह से ऑपरेट नहीं हो पा रही थी साइट। सो ये बहुत लोग के साथ प्रॉब्लम गया, बट कुछ लोग काफ़ी स्टूडेंट्स का ऑपरेट भी हुई, कुछ लोग की सबमिट भी हुई, बट बहुत जगह ऐसे प्रॉब्लम फेस हुआ कि लोगों ने exam नहीं दे पाए और वही दिक्कत फेस हुई।
इसके बाद आपने क्या मतलब हेल्पलाइन नंबर पे क्या कॉल किया तो क्या आंसर्स वगैरह आपको मिले?
तो हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करने के बाद उन्होंने यही कहा कि आप बार बार ट्राई करते रहिए और टाइम अप होने के बावजूद भी वही यही कर रहे थे कि पहले तो उनने 12 से 5, 12 से 4 कुछ कहा, फिर बोले कि 5 बजे तक ही आप ट्राई करते रहिए और वही आखिर में वही रिज़ल्ट आया कि सर्वर नहीं दिखा रहा था।
तो अभी आपकी क्या अपील है कि क्या करना चाहिए आरटीएमएनयू में, किस तरीके से पेपर कंडक्ट कराने चाहिए?
अभी तो फ़िलहाल में आरटीएमएनयू ने एक जारी नोटिस ऐसा जारी किया है कि वो बाद में इसको रीशेड्यूल कराएंगे exam को। तो वही अब ऑनलाइन के थ्रू तो इतना प्रॉब्लम गया है कि जैसे नॉर्मल पे जब हम लोग जाते थे सेंटर्स पे exam देने के लिए तब ऐसा नहीं होता था, बट अब जैसे ऑनलाइन का देखते हुए हुआ है तो ऐसा सोचते हैं कि हर कॉलेज का हर सेगमेंट का एक अलग टाइमिंग बनाना चाहिए जिससे साइट पे भी ज़्यादा प्रेशर ना आए और हर कॉलेज का एक प्रॉपर exam कंडक्ट हो सके।
आरटीएमएनयू द्वारा ये जो exam जिस तरीके से कंडक्ट कराई गई उसमें छात्रों का यही आह्वान है कि बस उनकी परीक्षाएं आसानी से हो, उन्हें दिक्कतों का सामना ना करना पड़े। हालांकि पहले भी ऐसी समस्याएं आरटीएमएनयू ने जब ऑनलाइन की exam ली थी तब भी आई थी, तो बस ये सारी चीज़ें आरटीएमएनयू पे एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा करती है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ मैं दिशा हटार, INBCN news, Nagpur.